हेलो प्यारे बच्चों, क्या हालचाल आप सभी के डियर स्टूडेंट्स। नवदीप सर की फिजिक्स की क्लास में आप सभी का स्वागत है प्यारे बच्चों। तो देखिए बच्चों, जो अपने चैप्टर नंबर सत्रह चल रहा था, आज पार्ट नंबर फोर इसका करने जा रहे हैं। टॉपिक अपनी है इसमें भूतरंग संचरण, आकाश तरंग संचरण और व्योम तरंग संचरण, तीनों तरह के तरंग संचरण है। मतलब कि तीनों ही तरह के तरंग संचरण में अपने रेडियो जो तरंगें होती हैं उनको भेजने का काम करते हैं। तो ये संचार तंत्र में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। संचरण का मतलब यहाँ पर है तरंग को एक जगह से दूसरी जगह भेजना, ठीक है। तो वो तीन तरीके से अपने भेज सकते हैं, तो तीनों तरीके अपने यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। हालांकि ये टॉपिक है बहुत ही वाइडली अपने इसको पढ़ सकते हैं, बहुत ही यानी कि वाइडली। और एनसीईआरटी की जो बुक है उसमें ये काफ़ी मतलब डिटेल से दिया हुआ है, आपकी बुक में इतना डिटेल से नहीं है, ठीक है ना। शॉर्ट में बिल्कुल शॉर्टेस्ट तरीके से दिया हुआ है, तो बस अपने को उसी तरीके से पढ़ना है। तो <clears throat> बाकी आपको मैं इनका जो वैसे फ़ोटोज़ हैं वो भी आपको दिखा दूंगा कि किस तरीके से होता है। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो एक नई एनर्जी के साथ। तो देखो बच्चों, इसमें <clears throat> विद्युत चुंबकीय तरंगों का संचरण, प्रोपेगेशन ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। तो विद्युत चुंबकीय तरंगों को विभिन्न माध्यमों से एक जगह से दूसरी जगह भेजना उसका संचरण कहलाता है। मतलब कि अलग-अलग माध्यम यूज करके, अलग-अलग चीज़ें यूज करके अगर अपने विद्युत चुंबकीय तरंगों को एक जगह से दूसरी जगह भेजते हैं तो इसको अपने उसका संचरण कह देते हैं। अब इसमें संचरण में कई जो आपके पास शब्द है वो काम आएंगे, उन शब्दों का अर्थ मैंने यहाँ पर लिख रखा है कि सबसे पहली चीज़ है यहाँ पर प्रेषी, सेंडर। प्रेषी मतलब प्रेषित करने वाला, भेजने वाला, सेंड करने वाला, ठीक है ना। तो उसको अपने क्या बोलेंगे, प्रेषी। प्रेषी का मतलब आपको यही है कि जो सिग्नल को भेजता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को या विद्युत चुंबकीय तरंगों को भेजता है। अभिग्राही ये होता है रिसीवर, मतलब जिसको सिग्नल प्राप्त होते हैं, ठीक है, प्राप्त करने वाला उसको रिसीवर। और एक है रव, ये ख नहीं है, ये रे और वह, ठीक है, इसको रव या नॉइस बोल देते हैं। अब नॉइस क्या होता है कि जो जब भी अपने किसी विद्युत चुंबकीय तरंगों को या रेडियो तरंगों को भेजती हैं किसी एक जगह से दूसरी जगह, तो रास्ते में उनमें कुछ तरह के, आप ऐसे कह सकते हो कि कुछ और तरंगे भी शामिल हो जाती हैं जो अपने वातावरण में फैली हुई हैं, ठीक है। तो वो अवांछित तरंगे या अवांछित संकेत को अपने क्या बोल देते हैं, रव या नॉइस बोल देते हैं, ठीक है। नॉइस मतलब शोर उत्पन्न हो गया, उनके कारण होता भी वास्तव में शोर ही उत्पन्न है। तो <clears throat> अब संकेत युक्त तरंगे प्रेषी से अभिग्राही तक तीन प्रकार से संचरित होती है। अब होता क्या है कि जब भी अपने विद्युत चुंबकीय तरंगों को भेजते हैं, यहाँ पर मैं इनको रेडियो तरंगे बोलूंगा। विद्युत चुंबकीय तरंगों का जो पहला प्रकार था रेडियो तरंगे, क्योंकि <clears throat> इस तरह के जो तीनों तरंग संचरण है उसमें अपने रेडियो तरंगों को एक जगह से दूसरी जगह भेजते हैं। तो इसमें क्या होता है कि जो अपने जहां से भेजते हैं उसको प्रेषी, और जहां पर ये ग्रहण होती है उसको अभिग्राही। तो प्रेषी से अभिग्राही तक तीन तरीके से अपने इनको भेज सकते हैं। प्रेषी एंटीना आपको यहाँ पर शब्द मिलेगा। प्रेषी एंटीना का मतलब जो तरंगों को छोड़ता है एंटीना, ठीक है ना, उत्सर्जित करता है एंटीना उसको प्रेषी एंटीना, और एक <coughs> तरंगों को ग्रहण करता है उसको अभिग्राही एंटीना अपने बोल देते हैं, ठीक है ना। तो इसमें सबसे पहले तरह का जो तरंग संचरण आता है वो आता है भू तरंग संचरण। इसको करवाने से पहले एक चीज मेरे याद आ गई, ये जो तीनों टॉपिक है इसमें से एक टॉपिक बहुत बार बोर्ड के क्वेश्चन में पूछा हुआ है। कोई भी एक टॉपिक आप, आपसे पूछ सकते हैं, वो कोई फिक्स नहीं है। और दो नंबर का टॉपिक ये पूछा जाता है, आपको ये कहेंगे कि भू तरंग संचरण को समझाइए, ठीक है ना। तो आपको तीनों टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है आज के। और आप जो आपकी बुक है बस उसी की कॉपी लगभग मैंने नोट्स में किया, थोड़ा उसको सिंप्लीफाई कर दिया मैंने, ठीक है ना। तो कई बच्चे मुझे ये बोलते हैं कि सर आप बुक वाला सारा आपने उतार दिया, तो देखो जो चीज़ बुक में इंपॉर्टेंट है मैं वही चीज़ यहाँ पर लिखता हूँ। तो अगर बुक में सारी चीज़ इंपॉर्टेंट ही लिखी हुई है तो मैं सारी चीज़ ही वो यहाँ पर लिखूंगा, ठीक है ना। तो अब देखो भूतरंग संचरण <clears throat> क्या होता है, ग्राउंड और सरफेस वेव प्रोपेगेशन। भूतरंग संचरण में प्रेषी और अभिग्राही एंटीना पृथ्वी के निकट स्थित होते हैं, मतलब कि जहां से तरंगें भेजी जाती हैं और जहां पर प्राप्त की जाती हैं वो एक दूसरे के आ, वो क्या है, पृथ्वी के नजदीक स्थित होते हैं, ठीक है ना। ऐसे नहीं भी कोई सैटेलाइट से ये तरंगें भेजी जाती हैं, पृथ्वी पर ही होंगे एंटीना और एक दूसरे के नजदीक भी स्थित होंगे ये वाले जो एंटीना होंगे, ठीक है। अब इसमें क्या है, इस तरंग संचरण द्वारा कम आवृत्ति की तरंगों को लगभग एक मेगा हर्ट्ज तक को सीमित दूरी 500 किलोमीटर तक भेजा जा सकता है। मतलब कि बस एक मेगा हर्ट्ज तक की जो आवृत्ति की तरंगें हैं उनको भेज सकते हैं एक तो इस तरंग संचरण के माध्यम से, इस विधि से। और सीमित दूरी मतलब ज्यादा से ज्यादा आप 500 किलोमीटर तक तरंगों को भेज सकते हो, उससे ज्यादा दूरी तक आप तरंगों को नहीं भेज सकते। इसमें रेडियो तरंगें पृथ्वी के सतह के सहारे एक जगह से दूसरी जगह जाती हैं, पृथ्वी की सतह के सहारे पृथ्वी की सतह के साथ जाती हैं या डायरेक्ट भी पहुंच सकती हैं, ठीक है ना। अब इसमें क्या होता है कि इस तरंग संचरण में विद्युत क्षेत्र का क्षैतिज घटक पृथ्वी द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है, वह तरंग ऊर्ध्व ध्रुवित हो जाती है, इस तरंग इस संचरण में तरंगों की तीव्रता कम हो जाती है, ठीक है। अब होता क्या है कि मान लो आपके पास, आपको मैंने बताया था कि विद्युत चुंबकीय तरंगों में दो चीजें होती हैं, एक तो ये विद्युत क्षेत्र होता है, ठीक है, और एक इसके साथ क्या चलता है, इस तरीके से चुंबकीय क्षेत्र चलता है जिसको अपने बी बोल देते हैं। अब ये विद्युत क्षेत्र यहाँ तो ये अपने दिखा रखा है भी ऐसे वाई दिशा में है, ऐसे ही तरंगे तो तीनों थ्री डी में जाती हैं तरंगे तो, तो कोई भी तरंग अगर मान लो वो टेढ़ी जा रही है, किसी कोण पर जा रही है, थीटा कोण पर, तो अब होगा क्या कि इसका जो क्षैतिज घटक है, ये वाला जो घटक है इस तरंग का, इस तरंग का मान लो कोई भी आपके पास विद्युत चुंबकीय तरंग है, वो विद्युत चुंबकीय तरंग क्या है आपके इस क्षैतिज के साथ थीटा कोण पर जा रही है, उसका मान लो ये वाला जो ई वेक्टर है वो इस क्षैतिज के साथ, मतलब जो आपकी पृथ्वी है उसके साथ ई वेक्टर थीटा कोण बना रहा है। तो अब इस तरंग का जो ये वाला घटक है ये तो पृथ्वी द्वारा अवशोषित कर लिया जाएगा और ये वाला घटक है जो इस तरंग का वो ही आगे पहुंचेगा, ठीक है। और ये वाला घटक जो आगे पहुंचेगा इसकी भी तीव्रता क्या होती है, जैसे जैसे ये जाता है आगे इसकी तीव्रता क्या होती जाती है, कम होती जाती है। कि मान लो आपने यहाँ से कोई सिग्नल भेजा, वो आपके पास उसकी तीव्रता थी मान लो पचास, तो आगे जब पहुंचेगा यहाँ पर तो इसकी तीव्रता दस ही रह जाएगी, आप ऐसे कह सकते हो, ठीक है। तो इस तरंग में क्या होता है कि विद्युत क्षेत्र का जो क्षैतिज घटक है वो पृथ्वी अवशोषित कर लेती है उसको, ठीक है ना। और तरंग अपनी ऊर्ध्व ध्रुवित, ध्रुवित मतलब ध्रुवण उस घटना को ही बोलते हैं कि तरंग में जो कंपन है वो एक ही दिशा में हो तो उसको अपने ध्रुवण बोल देते हैं। तो आपको वैसे इतना याद रखना है कि क्षैतिज घटक पृथ्वी द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है और तरंग का ऊर्ध्व घटक रहता है जो कि आगे बढ़ता है। अब इसका डायग्राम आपको मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ। ये है ग्राउंड वेव प्रोपेगेशन। इसमें क्या होता है कि जो तरंगे हैं, एक तो ट्रांसमिटिंग और रिसीवर, ये आपके पास कौन सा है, प्रेषी सेंडर एंटीना है जो, इसमें डायरेक्ट ये वाला एंटीना तरंगों को भेजेगा और दूसरा क्या करेगा, ग्रहण करेगा। अब ये जो तरंगे हैं ये अपने को देखने में तो ऐसे लग रहा है अभी पृथ्वी से बहुत ऊपर है, लेकिन एक्चुअल में ये पृथ्वी के बहुत नज़दीक जाती हैं ऐसे, क्योंकि एंटीना इतना बड़ा थोड़ा होता है पृथ्वी की तुलना में। मान लो ये आपकी पृथ्वी है तो पृथ्वी की जो त्रिज्या है, मान लो ये वाली दूरी है, ये चौंसठ सौ किलोमीटर होती है ये तो, और अपना जो एंटीना होता है वो कुछ मीटर तक का होता है। मान लो आप ज़्यादा से ज़्यादा तीन सौ मीटर मान लो, हज़ार फुट ऊंचा मान लो, हज़ार फुट भी बहुत हो जाता है। तो इतना ऊंचा एंटीना तो कहाँ चौंसठ सौ किलोमीटर और कहाँ तीन सौ मीटर, तो उसकी तुलना में यानी पृथ्वी की साइज की तुलना में एंटीना बहुत ही छोटा होता है। आप ऐसे कह सकते हो बिंदु आकार का, यहाँ पर बिल्कुल इतना सा, ठीक है। ये तो चलो दिखाने के लिए एंटीने इतने बड़े बड़े दिखा रखे हैं, तो जो इसमें तरंगे होती हैं डायरेक्ट इस तरीके से दूसरी जगह भेजी जाती हैं। अब इसमें नुकसान ये होता है कि जो अपने यहाँ से तरंगे भेजते हैं वो आगे यानी कि उनकी तीव्रता कम हो जाती है। संकेत मान लो आपने यहाँ से भेजा तो आवाज़ आपकी फुल जा रही है, तो वहां पर दूसरे सिरे पर पहुंचते पहुंचते बिल्कुल छोटी सी आवाज़ हो जाती है, ठीक है, तो कम हो जाती है इसमें। अब दूसरे नंबर पर आता है आकाश तरंग संचरण, स्पेस वेव प्रोपेगेशन। आकाश तरंग संचरण में क्या होता है कि इस संचरण में विद्युत चुंबकीय तरंगों का संचरण क्षोभ मंडल ट्रोपोस्फीयर द्वारा होता है। आपको आ, आपने पढ़ा भी होगा ये चीज, आ, शायद केमिस्ट्री में हो सकता पढ़ा हो या बायो में आपने हो सकता पढ़ा हो। तो वैसे आपने जनरल नॉलेज में ये चीज आती है, जो पृथ्वी है इसके चारों ओर क्या है, काफी सतहें हैं, ठीक है, अलग अलग। पृथ्वी का जो वायुमंडल है उसकी अलग अलग परतें हैं। तो उस परत में सबसे पहली जो परत आती है वो क्षोभ मंडल आती है। इस परत में अपने रहते हैं पृथ्वी के चारों ओर, पृथ्वी की सतह से लेके और ऊपर 12 किलोमीटर तक का जो ऐसे घेरा है, इसको अपनी इस परत को अपने बोल देते हैं क्षोभ मंडल, ठीक है ना। बादल जो होते हैं वो सारे इस क्षोभ मंडल में ही होते हैं। तो <clears throat> क्षोभ मंडल द्वारा विद्युत चुंबकीय तरंगे क्या होती हैं, इसमें संचरित होती हैं, मतलब एक जगह से दूसरी जगह जो तरंगे भेजी जाती हैं वो क्षोभ मंडल के थ्रू भेजी जाती हैं। क्षोभ मंडल मैंने यहाँ पर लिखा भी है, पृथ्वी सतह से 12 किलोमीटर की ऊंचाई तक होता है। अब क्षोभ मंडल में क्या होता है कि क्षोभ मंडल में मान लो आपके पास इस तरीके से पृथ्वी है, मैं यहाँ पर आपको इस डायग्राम के थ्रू ही बता देता हूँ। ये देखो, ये वैसे परत है, ये तो चलो आयन मंडल है, आपके पास है <clears throat> स्पेस वेव प्रोपेगेशन, ठीक है। <clears throat> तो इसमें देखो क्या है कि आपके पास ये वाली जो तरंगे हैं, मान लो यहाँ एंटीना से आपने भेजी ये वाली तरंग, तो अब ये तरंग या तो डायरेक्टली इस एंटीना तक पहुँचा दी जाएगी, ठीक है, या क्या होगा कि ये वाली जो तरंगे हैं, मान लो यहाँ पर इसने थोड़ी सी और ऊंचाई तक भेजी, तो यहाँ पर पृथ्वी का क्षोभ मंडल है और ये जो क्षोभ मंडल है इससे ये वाली तरंग टकरा के और इस एंटीना तक इस प्रकार पहुँच जाती है। भाई ये वाला जो एंटीना है ना भेजने वाला, ये तरंगों को क्षैतिज छोड़ता है। क्षैतिज मतलब ऐसे ऐसे छोड़ता है, टेढ़े नहीं छोड़ता ये तरंगों को। क्षैतिज का मतलब भी ऐसे सीधा छोड़ता है तरंगों को ऐसे, ठीक है ना, इस तरीके से छोड़ता है। ऐसे नहीं भी इसने डायरेक्ट ऐसे करके भेज दी तरंग, ऐसे नहीं होता है, क्षैतिज दिशा में छोड़ता है। अब क्षैतिज दिशा में छोड़ता है तो ये जो तरंगे हैं ये यहाँ पर क्षोभ मंडल से टकरा जाती हैं। मान लो ये क्षैतिज तरंग है, ये क्षोभ मंडल से टकराई और टकराने के बाद क्या होती है, ये मुड़ जाती है, ठीक है, मुड़ जाती है। मुड़ के या तो डायरेक्ट रिसीविंग एंटीना तक पहुँच जाएँगी, मतलब जो प्राप्त करने वाला एंटीना है, या कई बार मुड़ के ये अर्थ के सरफेस से, पृथ्वी के तल से टकरा के और फिर फिर टकरा के ये क्या होती हैं, यहाँ से परावर्तित होकर इस एंटीना तक पहुँच जाती हैं। इस तरीके से ये तरंगें भेजी जाती हैं, ठीक है। तो पृथ्वी की सतह से 12 किलोमीटर की ऊंचाई तक तरंग जो आपकी है सीधी जाएगी इसमें, और वो क्या होगी, सीधी जाके और जो आपका क्षोभ मंडल है, क्षोभ मंडल से टकराती हुई ऐसे टेढ़ी होके और उस एंटीना तक क्या होती है, पहुँच जाती है। तो इसमें क्षोभ मंडल में क्षैतिज संचरित तरंगे अपवर्तन द्वारा पृथ्वी की तरफ मुड़ जाती हैं, अपवर्तन हो जाता है उनका, अपवर्तन के द्वारा मुड़ जाती हैं, जिससे तरंग संचरण में सहायता मिलती है। भी सीधी तरंग अगर भेजें अपने, तो वैसे तो सीधी तरंग ऐसे सीधी भी चली जा सकती है, लेकिन आपको भेजनी मान लो नीचे वाले बिंदु तक है, तो तरंग यहाँ पर क्या होगी, क्षोभ मंडल से इस तरीके से टकरा के और यहाँ तक इस पर पहुँच जाएगी, जो आपका ग्राही होगा, मतलब ये रिसीवर होगा, ठीक है। इन तरंगों द्वारा प्रसारण दूरी एंटीना की ऊंचाई पर निर्भर करती है। अब प्रसारण दूरी क्या होती है कि तरंग को अधिकतम भेजी जाने वाली दूरी, मतलब अधिकतम जितनी दूरी तक आप उसको भेज सकते हो वो क्या होती है, उसकी प्रसारण दूरी होती है, ठीक है ना। प्रसारण दूरी याद रख लेना, अधिकतम दूरी तक, वह अधिकतम दूरी जहाँ तक रेडियो तरंगों को भेजा जा सकता उसको प्रसारण दूरी बोल देते हैं। और ये एंटीना की ऊंचाई पर निर्भर करती है, तभी अपने जो एंटीना होते हैं ना, जो तरंगों को भेजते हैं, वो बहुत ही ऊँचे ऊँचे लगाते हैं अपने, ठीक है ना। उसके द्वारा तरंगे जितना एंटीना ऊँचा होगा, तरंगे उतनी ही ज्यादा दूरी तक जाएँगी, उतना ही ज्यादा एरिया वो कवर करेंगे। पृथ्वी की वक्रता के कारण इस विधि में संचरण अधिक दूरी तक नहीं हो पाता है। भी पृथ्वी क्या है, मुड़ी हुई है, वक्र है इस तरीके से, तो वक्र है तो इस कारण क्या होता है कि अगर मान लो ये वाले टावर थोड़े और दूर हों तो तरंग डायरेक्टली या पृथ्वी से टकरा के नहीं पहुँच सकती, पृथ्वी तरंगों को अवशोषित कर लेगी, एंटीना तक नहीं पहुँच पाएँगी। तो पृथ्वी की वक्रता यानी पृथ्वी की मुड़े हुए होने के कारण ये जो तरंग में इस संचरण है ये ज़्यादा दूरी तक नहीं हो सकता है। अब इसमें आता है इसका फॉर्मूला डेरिवेशन। फॉर्मूला डेरिवेशन में अपने क्या करेंगे, सूत्र स्थापना में कि दूरी निकालेंगे जहाँ तक तरंग संचरित हो सकती है, मतलब प्रसारण दूरी आपको निकालनी है यहाँ तक, ठीक है। तो अपने यहाँ पर मान लेते हैं कि एक एंटीना है अपने पास, उसमें तो जो अपने पीछे डायग्राम देखा था उसमें तो दो एंटीना थे। अपने एक एंटीना के लिए एक बार फॉर्मूला निकालते हैं भी ये पृथ्वी की सतह है, ये वाली, ये P से लेके ये Q तक ये पृथ्वी की सतह है, उस पर ये H ऊंचाई का ए एक एंटीना लगा हुआ है। <clears throat> वैसे ये एंटीना चलो अपने पृथ्वी की तुलना में ऊँचा दिखा दिया, लेकिन इतना ऊँचा नहीं होता क्योंकि पृथ्वी का आकार बहुत बड़ा है और एंटीना छोटा होता है, ठीक है। लेकिन फिर भी चलो दिखा दिया आपने। अपने ये मान लिया कि ये एंटीना की ऊंचाई h है और यहाँ तक ये पृथ्वी की सतह और पृथ्वी के केंद्र से सतह तक पृथ्वी की जो त्रिज्या है वो कैपिटल आर है। और ये जो एंटीना है दोनों तरफ इससे जो तरंगे हैं वो अधिकतम दूरी P और Q तक जा सकती हैं। तो अब इस जो बिंदु आपके पास ये वाला जो एंटीना वाला बिंदु है, इससे इस P और Q की जो सीधी दूरी है, ये वाली दूरी सीधी दूरी D, इसको अपने बच्चों क्या बोल देते हैं, प्रसारण दूरी बोल देते हैं। ये जो D है मतलब जहाँ पर आपका एंटीना लगा उससे जहाँ तक तरंगे भेजी जा सकती हैं उसकी सीधी दूरी को प्रसारण दूरी अपने कहेंगे। तो ये प्रसारण दूरी अपने को यहाँ पर निकालनी है। तो प्रसारण दूरी कैसे निकालेंगे, अपने यहाँ पर एक अप्रोक्सीमेशन लेके चलना है। अप्रोक्सीमेशन ये है कि जो आपका h है यहाँ पर वो r की तुलना में बहुत ज़्यादा कम है। इस r की तुलना में ये वाला जो h है ये क्या है, बहुत ज़्यादा कम है आपके पास। तो इस कारण आपको इसको क्या करना है, बहुत ही कम लेके चलना है। समझ आई बात? तो <clears throat> ये केस लेके चलना है। तो अपने मानते हैं कि चित्रानुसार ए एक एंटीना है और इसकी ऊंचाई h है। ए से उत्सर्जित क्षैतिज तरंगे अपवर्तित होकर पी क्यू प्रभाग तक जाती हैं। मतलब ए से जो तरंगे उत्सर्जित होती हैं वो टेढ़ी कैसे हो जाती हैं, किसके कारण होती हैं, उत्सर्जित तो ये सीधी होती हैं, लेकिन जो पृथ्वी का क्षोभ मंडल उससे टकरा के ये इस प्रकार टेढ़ी हो जाती हैं और पी बिंदु तक और क्यू बिंदु तक पहुँच सकती हैं ये अधिकतम। तो प्रसारण दूरी यहाँ पर क्या होगी बच्चों, सी पी बराबर सी क्यू, ये सी है, सी पॉइंट पृथ्वी का, सी पी बराबर सी क्यू और बराबर डी के, स्मॉल डी इसको मान लेते हैं। अब माना पृथ्वी की त्रिज्या कैपिटल आर और केंद्र ओ आपके पास, तो त्रिभुज ओ पी ए में अब अपने ये वाला त्रिभुज लेंगे, ठीक है। त्रिभुज आपको कौन सा लेना है, ये वाला त्रिभुज लेना है।
तो अब इस त्रिभुज में देखो, वैसे तो ये वाली जो दूरी है ये बहुत ज्यादा कम है, ये जो एच दूरी है ये इस आर की तुलना में बहुत ज्यादा कम है। तो अपने यहाँ पर इस वाला त्रिभुज ओ पी ए जो त्रिभुज है इसको भी अपने समकोण त्रिभुज मान सकते हैं। ये यहाँ पर क्या हो जाएगा, 90 डिग्री का कोण हो जाएगा आपके पास, ठीक है। <clears throat> तो 90 डिग्री का यहाँ पर कोण हो जाएगा। तो अपने यहाँ पर क्या करते हैं कि ये वाली भुजा अब ओ ए है जो, ये कर्ण बन जाएगी 90 डिग्री के सामने की भुजा, ए पी यहाँ पर लंब बन जाएगी। और ये जो ए पी दूरी है, इस ए पी दूरी को अपने इस पी सी दूरी के या सी पी दूरी के बराबर ही मान सकते हैं, मतलब इसको भी डी मान सकते हैं। <coughs> अब आप कहोगे कि सर ये है तो टेढ़ी, लेकिन ये टेढ़ी इस कारण है कि आपने एंटीना काफी ऊँचा लिया हुआ है, लेकिन एक्चुअल में जो एंटीना है वो क्या होता है, पृथ्वी की त्रिज्या की तुलना में बहुत ही कम होता है। तो ये वाली जो अगर मान लो ऐसे जो आप त्रिभुज ये वाला देख रहे हो, ये त्रिभुज ऐसे ना हो कि ये दोनों रेखाएँ बिल्कुल एक दूसरे के करीब होती हैं, ये एक क्षैतिज रेखा और ये दूसरी रेखा, ये बिल्कुल एक दूसरे के ऐसे करीब होती हैं, थोड़ा बहुत ही गैप होता है। तो मतलब इन दोनों दूरियों को आप डी मान सकते हो। यहाँ पर दिखा, चित्र में जो दिखा रखी है उसमें तो डी नहीं लगती, ऊपर वाली दूरी एपी दूरी अलग लगती है, लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि जो आपके एंटीने की हाइट है ये उतनी ज्यादा नहीं है, लगभग बरोबर सी होती हैं ये दोनों लाइनें एक दूसरे के बराबर चलती हैं। तो माना <clears throat> पृथ्वी की त्रिज्या आर केंद्र ओ है, तो त्रिभुज ओ पी ए में एच जो है वो आर की तुलना में बहुत कम है, तो ओ पी ए को अपने एक समकोण त्रिभुज माना जा सकता है। तो इसमें अपने समकोण त्रिभुज लगा देते हैं, ओ ए स्क्वायर बराबर O P square plus P A square. अब ओ ए का जो मान है ये वाला ए से लेके ओ तक, वो ये आर प्लस एच के बराबर है। ओ पी यहाँ पर आपका आर स्क्वायर है, ओ से लेके पी, क्योंकि पृथ्वी के केंद्र से सतह तक की दूरी मतलब इसकी त्रिज्या, तो आर स्क्वायर. और पी ए यहाँ पर ये वाला जो पी ए है ये पी सी के बराबर है, मैंने यहाँ लिखा है पी ए बराबर पी सी, ये डी के बराबर माना हुआ है। तो अब यहाँ पर ब्रैकेट जब खोलेंगे अपने तो ये R square plus two R H plus H square बराबर R square plus D square, R square से आर स्क्वायर कैंसिल, एच यहाँ पर कॉमन आ गया तो ब्रैकेट में रह गया टू आर प्लस एच और बराबर में डी स्क्वायर आ गया। <clears throat> अब अपने यहाँ पर एक अप्रोक्सीमेशन लगाते हैं वही कि एच है जो आपका वो आर की तुलना में कम है, तो अब टू आर हो गया तो उसकी तुलना में तो बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा। तो एच प्लस टू आर को लगभग टू आर अपने मान सकते हैं, एच को इसको अपने लगभग जीरो के बराबर मान सकते हैं क्योंकि ये टू आर की तुलना में बहुत ज़्यादा कम है। तो two R H is equal to D square, तो डी का मान अगर अपने निकालें तो वो under root two R H के बराबर आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये तो एक एंटीना द्वारा अधिकतम दूरी मतलब कि जहाँ तक वो तरंगें भेज सकता है। अब मान लो कि अगर ये वाला जो यहाँ पर अपने एंटीना लिया हुआ है इसमें अपने क्या करें कि इस एंटीना की जो ऊंचाई है वो H1 है और इस एंटीना जो रिसीव करने वाला वो H2 है। तो अब ये वाला एंटीना मान लो कि यहाँ तक इस दूरी तक तरंगों को भेज सकता है, मान लो ये d दूरी है, और ये वाला जो एंटीना है ये इतनी दूरी तक की तरंगों को ग्रहण कर सकता है। मतलब अगर यहाँ तक आपने तरंग पहुँचा दी तो इसको ये ग्रहण कर लेगा, ये वाला एंटीना होगा। ये दूरी अपने मान लो D1 है, ये D2 है, तो ये जो टोटल दूरी है आपकी अब ये D हो जाएगी और ये आपकी D D1 plus D2 के बराबर आ जाएगी। <coughs> तो जो सूत्र अपना बनेगा यहाँ पर वो सूत्र बनेगा D बराबर under root two R H one, पहला यानी जो प्रेषी एंटीना उसकी ऊंचाई, ठीक है, और अभिग्रही एंटीना की ऊंचाई एच टू है तो under root two R H two. Total प्रसारण दूरी आपकी इन दोनों के योग के बराबर होगी। ये तो एक एंटीना के लिए है और ये अगर आपको दोनों एंटीना की ऊंचाई दी हुई हो तो उसके लिए है। और इस संचरण में अपने हजार मेगाहर्ट्ज से 200 मेगाहर्ट्ज तक की, सॉरी 100 मेगाहर्ट्ज से 200 मेगाहर्ट्ज की आवृत्ति की वाहक तरंगों का उपयोग करते हैं। इन तरंगों को भेजने का काम लेते हैं अपने। तीसरे नंबर का जो संचरण आता है बच्चों वो आता है व्योम तरंग संचरण। अब व्योम तरंग संचरण में क्या होता है, स्काई वेव प्रोपेगेशन। इस तरंग संचरण में वायुमंडल की परत आयन मंडल आयनोस्फीयर का उपयोग होता है। इस तरंग संचरण में आयन मंडल का उपयोग अपने करते हैं तरंगों को भेजने के लिए। अब आयन मंडल क्या होता है कि पृथ्वी सतह से 80 से 600 किलोमीटर तक की ऊंचाई जो होती है उसको आयन मंडल बोल देते हैं, ठीक है ना। ये यहाँ पर मैंने आयन मंडल यहाँ पर दिखाया हुआ है ये, ठीक है। यहाँ पर 60 से 400 किलोमीटर दे रखा है, वहां पर 80 से 400 दे रखा है, तो वो चलो कोई बात नहीं। अब इस आयन मंडल में भी क्या होता है, ये पृथ्वी है अपनी, उसके ये वाला आयन मंडल है। आयन मंडल के अंदर भी परतें होती हैं अलग अलग, D layer, E layer, F one layer, F two layer, इस तरीके से अलग अलग ऊंचाई पर, ये 50 से 90 किलोमीटर, ये 90 से 140। तो आपको तो बस <coughs> इन परतों को याद नहीं रखना, आपको बस आयन मंडल याद रखना है। तो आयन मंडल में होता क्या है, अब इसमें तरंगों को कैसे भेजेंगे, अपने यहां से भेजेंगे आयन मंडल में, ठीक है ना, तरंगों को। अब आयन मंडल में क्या होगा जाके कि आयन मंडल में इलेक्ट्रॉन और आयन पाए जाते हैं, वह विभिन्न परतों में इनका घनत्व अलग अलग होता है। जो अलग अलग परतें हैं ना, इसमें अलग अलग घनत्व होता है, अतः इसकी विभिन्न परतों का अपवर्तनांक भी भिन्न भिन्न होता है। अब अपवर्तनांक क्या होता है कि जो आपका माध्यम है वो कितना सघन है, कितना विरल है, उसको अपवर्तनांक बोल देते हैं अपने। तो जब हर एक जो आपके पास परत है उसमें इलेक्ट्रॉन के इलेक्ट्रॉन की संख्या और जो आयनों की संख्या वो अलग अलग है, तो मतलब हर एक परत का घनत्व अलग है। घनत्व का मतलब अपवर्तनांक यहाँ पर अलग अलग है। तो अब क्या होगा कि प्रेषी एंटीना द्वारा रेडियो तरंगों को आयन मंडल में क्रांतिक कोण से अधिक कोण पर आपतित करवाया जाता है, जिससे आयन मंडल में इनका पूर्ण आंतरिक परावर्तन हो जाता है, वह ये पृथ्वी की ओर चली आती हैं। अब होता क्या है कि देखो, पृथ्वी की सतह पर जो ये वाला एंटीना लगा हुआ है, ये यहाँ पर क्या होता है, कि मान लो सबसे पहले आपको घटना बताता हूँ मैं, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ये क्या चीज़ होती है कि जब आपकी कोई प्रकाश किरण मान लो सघन से विरल माध्यम में जाती है, ठीक है ना, सघन से विरल माध्यम में जाती है, तो अब ये क्या होता है, अभिलंब से दूर हटती है ऐसे, तो अभिलंब से दूर हटती है, तो अगर अपने क्या करें इस वाले कोण को, जो ये आपतन कोण है, इसको बढ़ाते जाएँ ऐसे, तो एक चीज, एक जो बिंदु ऐसा आ जाता है जिस पर ये जिस माध्यम से भेजी गई है उसी माध्यम में दोबारा परावर्तित हो जाती है। इस घटना को पूर्ण आंतरिक परावर्तन बोलते हैं, और जिस कोण पर आपतित करने पर ये घटना होती है उसको अपने क्रांति कोण बोल देते हैं। मतलब कि कि हो, होना तो वहां अपवर्तन चाहिए था, लेकिन हो परावर्तन जाता है, तो वह कोण जिससे अधिक कोण पर अगर अपने तरंग को भेजें, किरण को भेजें, तो वो उसी माध्यम में वापस आ जाए, तो उसको अपने क्या बोल देते हैं, क्रांति कोण, और इस घटना को पूर्ण आंतरिक परावर्तन बोल देते हैं। तो अब यहाँ पर भी क्या होता है, तरंगों को एक विशेष कोण पर भेजा जाता है। तो अब यहाँ पर ये वाला जो पृथ्वी है, पृथ्वी के नज़दीक यहाँ पर थोड़ा सघन माध्यम है और ऊपर जाएंगे तो विरल माध्यम यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ से जब तरंगे जाएंगी तो वो क्रांति कोण से जब अधिक कोण पर आपतित होंगी तो ये विभिन्न परतों द्वारा यहाँ पर परावर्तित हो जाती हैं। पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना द्वारा ये दोबारा पृथ्वी तक आ जाती हैं और इनको क्या है, जो ग्राही एंटीना है, रिसीवर एंटीना है, उसके द्वारा ग्रहण कर लिया जाता है। तो आपको अगर पूछें कि जो आपके पास ऊपर वाला जो आकाश तरंग संचरण था उसमें जो तरंगों का संचरण होता है वो होता है क्षोभ मंडल के द्वारा, और जो आपके पास व्योम तरंग संचरण है इसमें जो तरंग का संचरण होता है वो होता है आयन मंडल के द्वारा। ये दोनों में मेजर डिफरेंस है। अब होता क्या है, इस तरंग संचरण में रेडियो तरंगों का परावर्तन तरंग की आवृत्ति, समय, दिन और रात, मौसम आदि पर निर्भर करता है। जो तरंगों का जो परावर्तन है, मतलब तरंगे परावर्तित होकर कितनी पृथ्वी तक पहुंची, वो तरंग की आवृत्ति पर निर्भर करेगा। दिन और रात पर भी ये निर्भर करता है, क्योंकि दिन और रात में क्या होता है कि इस दिन में तो सूर्य होता है, सूर्य के प्रकाश के कारण आयन मंडल में ज़्यादा आयंस बन जाते हैं, पराबैंगनी किरणें ज़्यादा आयन बना देती हैं, तो परतों का घनत्व है वो थोड़ा चेंज हो जाता है, अपवर्तनांक चेंज हो जाता है, लेकिन रात के समय में आयन मंडल का घनत्व चेंज हो जाता है और ठीक है, और मौसम का प्रभाव भी पड़ता है। अतः इन तरंगों द्वारा प्रसारित प्रोग्रामों की तीव्रता व स्पष्टता समय के साथ साथ बदलती रहती है। जब मौसम खराब हो तो <coughs> अगर पुराने टाइम वाला आपने रेडियो देखा हो तो उसमें क्या होता है कि जो अपने पास सिग्नल है वो कम आने लगते हैं, साफ नहीं चलता होता, ठीक है। या आपने डिश डिश भी देखी होगी जो आपके पास डीटीएच वगैरह है, उसमें भी क्या होता है कि जब मौसम खराब होता है तो सिग्नल बहुत ही कम पहुंचते हैं अपने पास।
तो क्या होता है, तीव्रता और स्पष्टता इसकी क्या होती है, प्रोग्रामों की बदल जाती है। रात्रि में आयन मंडल में विक्षोभ कम होता है अतः रेडियो कार्यक्रम अधिक स्पष्ट सुनाई देते हैं। रात को जो रेडियो अगर अपने चलाएं तो वो अपने को ज़्यादा स्पष्ट सुनाई देगा, क्योंकि विक्षोभ है मतलब कि तरंगों का इधर उधर जाना है वो थोड़ा कम होता है, आयन मंडल में स्थिर हो जाता है काम, तो इस कारण अपने को रात्रि को रेडियो कार्यक्रम अधिक स्पष्ट सुनाई देते हैं। और इस तरंग संचरण में 30 से 40 मेगाहर्ट्ज की तरंगों का संचरण किया जाता है। अब देखो बच्चों, यहाँ पर आपके पास ये तीनों तरंग संचरण है वो पूरे हो गए। एक चीज और इसके बारे में इंपॉर्टेंट बताऊं, तीनों ही जो तरंग संचरण है इसमें रेडियो तरंगों को भेजा जाता है और तीनों तरंग संचरण में या तो रेडियो एएम रेडियो होता है, एफएम रेडियो उसका यूज करते हैं, या फिर टेलीविजन जो होता है उसको जो भेजते हैं, ठीक है, तरंगे। तो इस तरीके की तरंगों को इसमें अपने संचरित करवाते हैं। होती तीनों में ही रेडियो तरंगे हैं, बस अलग अलग आवृत्ति की रेडियो तरंगों को इसमें भेजा जाता है, ठीक है। तो इस जो ये वाला टॉपिक है, तीनों टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तीनों में से दो नंबर का एक टॉपिक आने के पूरे पूरे चांस है पेपर में, ठीक है ना। दो नंबर का क्वेश्चन यहाँ से आने के चांस हैं। तो इस टॉपिक को आपको बहुत ही अच्छे तरीके से तैयार करना। अब मैंने तो अपनी तरीके अपनी तरफ से बहुत ही अच्छे तरीके से आपको समझाया है, अब तैयार करना आपकी जिम्मेवारी बनती है इसकी। तो मुझे उम्मीद आपको समझ में आया होगा टॉपिक। तो आज की वीडियो में बच्चों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए thank you, have a nice day प्यारे बच्चों।